हेलो स्टूडेंट, ये है एक्सरसाइज 10.5, इसका क्वेश्चन नंबर 11। तो यहाँ पे दिया है कि A B C and triangle A D C are two right triangle. A B C और ए डी सी दोनों क्या है, राइट एंगल ट्रायंगल हैं। और इन दोनों की खास बात यह है कि इनका हाइपोटेन्यूज कॉमन है। भाई इसका हाइपोटेन्यूज ये हुआ ना ए सी, इसका भी हाइपोटेन्यूज ए सी है और इस वाले ट्रायंगल का भी हाइपोटेन्यूज ए सी है, ये कॉमन है, ठीक है ना। हमें ये प्रूफ करना है कि ये एंगल 1 जिसको कहा जाता है सी ए डी, ठीक, हम चाहें तो यहाँ पे लिख दें कि angle 1 equal to angle 2 proof करा रहे हैं, ठीक है ना। तो ये एंगल 1 इस एंगल 2 के बराबर है, ठीक। तो सबसे पहले इस, इस, इस फिगर को हमें क्या करना पड़ेगा, एक circle में ड्रॉ करना पड़ेगा, उससे ये आसानी से सॉल्व हो जाएगा, ठीक है ना। अब यहाँ पे देखो, यहाँ पे हमने गिवन में क्या लिखा हुआ है, ठीक है ना, ये तो फिगर बना लोगे ऐसे। गिवन में लिखा हुआ है कि A B C and A D C are two right triangle with common hypotenuse A C. To prove क्या करना है कि सी ए डी, सी ए डी यानी angle 1 equal to angle 2, ठीक। अब जब इतना कर दिया तो प्रूफ करना बहुत ही आसान है अगर तुमने इस, इस फिगर को circle में बनाया है। क्यों? क्योंकि हमें circle की एक थ्योरम पता है, वो क्या है कि we have angle in the same segment of a circle are equal, ठीक। अब सेम सेगमेंट का मतलब अगर तुम इधर सी डी के साइड में यहाँ पे खड़े हो, सी डी के साइड में, तो यहाँ से देखो बेटा कि सी डी के साइड में जब खड़े हो तो तुम देखो कि सी डी ही यहाँ पे एंगल बना रही है और सी डी ही यहाँ पे एंगल बना रही है, मतलब सी डी से यहाँ एंगल बन रहा है और सी डी ही यहाँ पे एंगल बना रही है, ठीक। यानी कि सी डी सेगमेंट एंगल 2 बना रही है और सी डी ही एंगल 1 बना रही है। और हमने ये थ्योरम पढ़ी है कि angle in the same segment are equal, इसका मतलब angle 2 equal to angle 1 हो जाएगा। बस केवल और केवल तुम्हें ये एक स्टेटमेंट लिखनी पड़ेगी, ये बहुत ज़रूरी है कि we have angle in the same segment of a circle are equal, so angle 1 equal to angle 2, ठीक। एंगल 1 का नाम है सी ए डी और एंगल 2 का नाम है सी बी डी। तो ये वाली थ्योरम कंप्लीट हो जाएगी, ठीक है बेटा।